हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh sir classes से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम एमएससी फाइनल, जिसके अंदर हमारे पास एक कंपलसरी पेपर चल रहा है advance Numerical Analysis. आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट सेकंड में लेक्चर नंबर फोर है। इससे पहले हम तीन लेक्चर करवा चुके हैं और हमारे पास बुक कौन सा है, जेपीएच का बुक है स्टडीज इन Numerical Analysis. अगर आपके पास किसी दूसरे राइटर की बुक है तो भी काम चल जाएगा, और अगर बुक नहीं भी है तो भी आप मैं क्वेश्चंस लिख दूंगा, जितने आपको सॉल्यूशंस करने हैं आप बिना बुक के भी काम एक बार चला सकते हो। ठीक है, तो देखो आज हमारे पास है यूनिट सेकंड में लेक्चर्स नंबर फोर के अंदर क्वेश्चन नंबर एट है, यानी हम लेक्चर वन टू थ्री से के अंदर क्वेश्चन वन से सेवन कर चुके हैं, जिसमें दो क्वेश्चन मैंने बताए हैं, बाकी क्वेश्चन आपको होमवर्क के तौर पर दिए हैं। उम्मीद है वो क्वेश्चन से सोल्व हो गए होंगे, उसके बाद ही आप इस नेक्स्ट लेक्चर नंबर फोर में आए होंगे। ठीक है, अगर नहीं निकाले हैं तो एक बार आप उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि Numerical Analysis बुक में प्रैक्टिस ही सब कुछ है। ठीक है, देखो आज हमारे पास ही लेक्चर्स नंबर ये हम पढ़ चुके हैं मैट्रिक्स मेथड एक नंबर पे, दो नंबर पे हम मेथड ऑफ मैट्रिक्स पढ़ चुके हैं। एक हम इसके बारे में बेसिक लेक्चर है, देखो नंबर वन के अंदर तो हम बेसिक सीख चुके हैं, ये हम सेकंड लेक्चर के अंदर सीख चुके हैं कि मैट्रिक्स मेथड कैसे काम में आएगा। ये लास्ट लेक्चर्स में सीख चुके हैं जिसके अंदर chio method से हमने डिटर्मिनेट सिस्टम में निकाला था। आज हमारे पास नेक्स्ट है गॉस एलिमिनेट मेथड या gaussian elimination method, प्लस इसी के अंदर दूसरा मेथड है Gauss elimination method using partial pivoting. Using partial pivot मतलब पाइवोट मेथड से इसको कैसे सोल्व करेंगे, एक सिंपल मेथड है। ठीक है, तो ये दो प्रकार के हैं, मतलब जो मेथड हमारे पास है थ्री है, इसके अंदर क्वेश्चन हमारे पास दो प्रकार से पूछेगा, बाकायदा आपको एग्जाम में नाम लिख के देगा यूजिंग gaussian elimination method, या फिर ऐसे देगा using Gaussian elimination method for using partial pivoting. ठीक है, तो इन दोनों में भी डिफरेंस है, वैसे दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं है, 90% एक दूसरे से मैच होते हैं, बस इसके अंदर पाइवट की वजह से कुछ स्टेप्स ऊपर नीचे होंगी, वो मैं आपको एग्जांपल के माध्यम से समझा दूंगा। ठीक है, तो आज आप हेडिंग डालिए, हमारे पास है नेक्स्ट जो मेथड है वो है gaussian elimination method, प्लस इसके अंदर आज इस लेक्चर में ही करेंगे, भले ही अपने को कितना भी टाइम लग जाए, Gaussian elimination method using partial pivoting, using partial pivoting. ठीक है, तो ये हमारे पास क्वेश्चंस दे रखा है हर बार की तरह। क्वेश्चंस हमेशा ऐसे ही लिख के आएगा, solve the systems of equations, solve the systems of equations number one using method of matrix, जो लेक्चर नंबर टू में कर चुके हैं।
Solve the systems of equations by method of a determinant, जो हम पिछले वाले लेक्चर नंबर थ्री में कर चुके। आज हमारे पास है solve the systems of equations by gaussian elimination method, जो अब हम सीखेंगे। और आज ही के लेक्चर्स में सीखेंगे solve the systems of equations by gaussian elimination method using partial से पाइवोटिंग। ठीक है, तो आज ये हम दोनों ही मेथड इसके अंदर सीख के जाएंगे। अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है, एग्जाम में यहाँ आते आते आपके क्वेश्चंस आना स्टार्ट हो जाता है। देखो, चाहो तो आप इस क्वेश्चन को मैट्रिक्स मेथड से हल कर सकते हो या लेक्चर थ्री में बताए गए सेकंड मेथड ऑफ डिटर्मिनेट से भी हल कर सकते हो, बट आपको करना नहीं है। बाकायदा एग्जाम में नाम लिख के देगा, उसी नाम के अकॉर्डिंग हमें इसका सॉल्यूशन से करना है। ठीक है, तो देखिए आज हमारे पास है गाउसियन सॉल्यूशन से, मतलब गॉस एलिमिनेशन को कैसे करते हैं। फिर नेक्स्ट लेक्चर्स में आ जाएगा गॉस जॉर्डन मेथड और गॉस जॉर्डन का मेथड यूजिंग पार्शियल पाइवोटिंग। ये दोनों भी फिर आपस में मिलते जुलते रहेंगे एक दूसरे से। तो आज अपने को gaussian elimination method सीखना है। इसको तो बस आपको एक शॉर्ट हिंट सी बता देता हूं कि इस प्रकार से आपको याद रखा जाएगा। ठीक है, तो आप इसकी एक बार केवल हिंट टाइप में लिखो कि जब जब आपको gaussian elimination method पूछे, आपको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाना है। आपको क्या बनाना है? अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। जैसे यहाँ one two three zero four five zero zero six, कैसे भी मान लो, यहाँ हमारे पास कोई भी नंबर आ सकते हैं। ये अपने को ऐसे बनाना है, मतलब ये ऐसे बनाना है अपर ट्रायंगुलर। अगर आप इसे ठीक ठीक देखोगे तो ये हमारे पास एक ट्रायंगुलर बनता हुआ नजर आएगा। अगर ठीक ठीक देखोगे तो ये हमारे पास एक ट्रायंगुलर बनता हुआ नजर आएगा। ठीक है, तो एक बार मैं वापस लिखूं इसी चीज को, one two three four five six. तो ये अब ये हमारे पास क्या बन गया, अपर टाइप का ट्रायंगुलर बनाना है। याद रखने के लिए हिंट बता रहा हूं कि gaussian एलिमिनेशन में क्या करना है, हमें आंसर्स ऐसे लेके आना है, फिर इसके अंदर बैक सब्सटीट्यूट लगेगा, या इसके अंदर हमारे पास क्या होगा भाई, बैक सब्सटीट्यूशन से मेथड अप्लाई होगा। तो इसके अंदर आपको बैक सब्सटीट्यूशन से, ठीक है, इसके अंदर बैक सब्सटीट्यूशन से मेथड होगा जो आप बड़े ही आराम से आप समझ जाओगे। ठीक है, अब ये देखो, पहले तो इसके वन, इसके नीचे सभी जीरो होने चाहिए, फिर फोर, इसके नीचे सभी जीरो होने चाहिए, फिर ये सिक्स। ठीक है, जैसे मान लो मैं फोर बाई फोर लिखूं, one two three four five six seven या सिक्स सेवन एट या सेवन एट और एट, तो ये भी क्या है, एक प्रकार से हमारे पास ट्रायंगुलर है। पहले ये जीरो, फिर दो जीरो, फिर हमारे पास तीन जीरो और फिर ये चौथा हो गया ना, फोर बाई फोर।
ये हो गया हमारे पास फोर बाई फोर। तो ट्रायंगुलर है कि नहीं, इसके नीचे जस्ट जीरो, फिर इसके नीचे सभी जीरो, फिर इसके नीचे सॉरी, फिर सेवन के नीचे सभी जीरो और फिर लास्ट में एट। यानी मुख्य डायगोनल सॉरी मेन डायगोनल या मुख्य विकिरण के नीचे सभी जीरो हो जाने चाहिए। देख लो, मेन डायगोनल के नीचे सभी हमारे पास क्या हो जाने चाहिए, जीरो हो जाने चाहिए। ऐसा हम लेके आएंगे गॉस एलिमिनेशन से मेथड से। ये हम किस विधि से लेके आएंगे, बहुत ही सिंपल सी मेथड है, आपका ट्वेल्थ क्लास में भी सीखा हुआ है और बीएससी सेकेंड ईयर के अंदर भी सीखा हुआ है। अब ये जो है ना, इस वन के गोला लगाएंगे, फोर के गोला लगा रखा है, ये ही पाइवट कहलाते हैं, यही हमारे पास है पाइवट कहलाते हैं, क्योंकि हमें जस्ट सेकंड मेथड पढ़ना है, वो पढ़ना है gaussian elimination method using partial pivoting. ठीक है, तो इस गोले के अंदर ये जो है वन है, ये फाइव है, ये सेवन है, ये एट है, ये क्या कहलाते हैं हमारे पास है पाइवट कहलाते हैं। यही हमारे पास क्या कहलाएंगे, पाइवट कहलाएंगे। तभी कहलाएंगे जब इसके जस्ट नीचे जीरो, जस्ट नीचे जीरो और हमारे पास इसके जस्ट नीचे जीरो। यानी अगर हमारे पास अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन जाए तो इसके जो मुख्य विकिरण के एलिमेंट्स हैं यही हमारे पास पाइवट कहलाएंगे। ठीक है, तो चलो एक ही जो वर्ड आ रहा था बार बार पाइवट, इसका तो डिस्कशन हुआ कि पाइवट हमारे पास क्या है और समझ गए आंसर हमें किसमें लेके आना है, अपर ट्रायंगुलर शेप के अंदर लेके आना है। ठीक है भाई, अपने को आंसर किसमें लेके आना है, अपर ट्रायंगुलर शेप के अंदर लेके आना है। तो चलिए अब इसकी हम लैंग्वेज कैसे लिखेंगे, इसकी हम लैंग्वेज कैसे लिखेंगे, तो हर बार क्वेश्चंस की तरह इसकी भी आप लैंग्वेज स्टार्ट कीजिए, हर बार क्वेश्चंस की तरह आप इसकी भी लैंग्वेज स्टार्ट कीजिए। ये थ्री बाई थ्री है, फोर बाई फोर भी आ सकता है। यहाँ तक X Y Z three element है, X one X two X three X four, X one X two X three X four करके फोर बाई फोर भी आ सकता है। इसमें हमारे पास थोड़ा सा टाइम बच जाएगा, ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं जाए और विधि आपको या मेथड आपको हम समझा ही देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हर बार की तरह क्या लिखोगे, it is given that, it is given that, और ये तीनों इक्वेशंस लिखोगे, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री। ठीक है, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री। तो ये क्या हो गया हमारे पास, इट इज गिवन दैट। फिर क्या लिखोगे, लिख लोगे ना ऐसा कैसा तीनों। फिर the given system, the given system, the, इसे यहीं से देख के लिख लेना, the given system, the given system of equation, of equation can be written as, Can be written as, किस प्रकार से लिखा जा सकता है, A X is equal to B, A X is equal to B. फिर आप लिखोगे, देखो लिखना मत, आप बोलोगे where A is equal to and ये बी इज इक्वल टू और X is equal to X Y and Z, ठीक है। अब क्या करना है, आज आप देख लेना कि अगर आपके पास गॉस एलिमिनेशन मेथड है तो आप इसे ए एक्स और बी ही छोड़ देना, वेयर, अब इसको फॉर्मेट में लिख के दिखा देना, या ऐसे बोल देना आई ई, ऐसे बोलना जरूरी नहीं है, where A is equal to ऐसे लिख देना कि ये फोर, देखो ये एक्स का है, ये वाई का है, जेड इसके अंदर है नहीं तो जीरो मान सकते हैं ना, इसके अंदर ये एक्स का है, प्लस का टू वाई का है, प्लस का थ्री जेड का है, और ये सिक्स और ये वन और ये माइनस का सिक्स। इसको आप लिखो मैट्रिक्स टाइप में, ये तो हो गई मैट्रिक्स ए, ये हो गई मैट्रिक्स बी जिसके अंदर आज एक्स वन एक्स टू की बजाय एक्स वाई एंड जेड है। बी क्या हो गई माइनस सेवन माइनस टू और माइनस सिक्स, माइनस का सेवन माइनस का टू और प्लस का सिक्स, सॉरी माइनस का सिक्स नहीं प्लस का सिक्स, ठीक है। तो या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं where capital A is equal to this, X is equal to this, B is equal to this. But आप क्या करो, इसको फॉर्मेट में लिख लो एक लैंग्वेज में कि देखो वापस करके देखो four x minus three y is equal to minus seven, वापस ये गिवन बन जाएंगे two x plus two y plus three z is equal to minus two, six x plus y minus six z is equal to six. Okay, तो चलो यहां तक मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। बस थोड़ा सा हमने क्या किया है, बदलाव किया इसके अंदर कि ऐसे एक्स लिखा जाएगा, ऐसे वाई लिखा जाएगा और ऐसे जेड लिखा जाएगा। ओके, अगर आप ढूंढ रहे हैं कि आपके पास जेपीएच बुक है तो ये जेपीएच की बुक में कहाँ है, तो ये हमारे पास है 250 के, सॉरी 200 पेज 247 के ऊपर है। ये हमारे पास है जेपीएच की बुक में पेज 247, यानी एक्सरसाइज है हमारे पास थ्री की, उसके अंदर क्वेश्चंस नंबर 3.3 है, क्वेश्चंस नंबर 3.3 है। और किसी राइटर की बुक है, किसी अदर यूनिवर्सिटी की हो तो कोई बात नहीं, आप तो टारगेट के ऊपर ध्यान दो, ठीक है। आप यहां तक लिख लोगे। अब यहां तक लिखने के बाद आपको ध्यान में आना चाहिए कि अपने को ऐसे बनाना है, अपने को अपर ट्रायंगुलर शेप में बनाना है, मतलब ये होना चाहिए, ये होना चाहिए और ये होना चाहिए, ऐसे एलिमेंट बचने चाहिए, बाकी सब किस में चले जाएं, जीरो के अंदर ही चले जाएं। तो यहां आके आपको एक लैंग्वेज लिखनी है, ठीक है भाई। यहां आने के बाद आपको क्या करना है, इसकी एक लैंग्वेज लिखनी है और आप बोलोगे फर्स्ट वी एलिमिनेट, मैं बुक में ही देख के लिख देता हूं ताकि स्टैंडर्ड लैंग्वेज आप मेंटेन कर सको। फर्स्ट वी एलिमिनेट, हम गायब करेंगे, E L I M I N A T E, First we eliminate x one, x one from last, from the last two equations, from the last two equations, from the last two equations. मतलब समझा दूंगा मैं आपको एक बार, बस थोड़ा सा देख के लिखना होगा, फिर आप बार बार इसमें वो आ जाएगी, क्या प्रोसेस में आ जाएगी, बार बार लिखेंगे। मतलब एक तो इक्वेशन ये है, दूसरी ये है, तीसरी ये है। चलो इसको तो हम लिख देंगे ऐसा का ऐसा कि फोर माइनस का थ्री और जीरो। देखो इसको तो हम लिख देंगे फोर माइनस का थ्री और जीरो। अब इसके नीचे क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, और इसके यहाँ भी क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। मतलब जस्ट इस गोले के नीचे ये एलिमेंट जीरो आना चाहिए और ये एलिमेंट जीरो आना चाहिए। तो हम बोलेंगे फर्स्ट वी एलिमिनेट, इसमें से एक्स वन गायब करेंगे और इसमें से एक्स गायब करेंगे, लास्ट दो इक्वेशन, चाहे तो ऐसे बोल दो from second and third equation, या ऐसे बोल दो लास्ट टू इक्वेशन। अगर फोर का होता, समझो यहाँ फोर बाई फोर होता तो क्या बोल देते, लास्ट थ्री इक्वेशंस। अरे फोर का होता तो कैसे होता, four minus three zero one two minus one two one three five four, जो कुछ भी लिखो। तो हम क्या बोल देते हैं, first we eliminate x one from last equation number एक दो तीन इक्वेशन से। यहाँ तीन गुना तीन की है तो एक कम करके लिख दो लास्ट टू इक्वेशन से। क्या गायब करना है, एक्स वन को गायब करना है। एलिमिनेट का मतलब विलोपन विधि है ना, विलोपन या इसको लुप्त कर दो। यूजिंग फर्स्ट इक्वेशंस, किसके माध्यम से गायब करेंगे भाई, यूजिंग फर्स्ट इक्वेशन। किसके माध्यम से गायब करेंगे, using first equation. Using first equation से and taking, and taking four, and taking four as a pivot element, as a pivot element, as a pivot element, then the system reduced to, then the system reduced to, then the system reduced to. बस केवल आप तो ये लैंग्वेज एक बार याद रखो, ठीक है भाई, केवल आप एक बार ये लैंग्वेज इतनी सी याद रखो और अपन बार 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 क्या है इसकी प्रैक्टिस करते जाएंगे तो ये हमारे पास रनिंग में आ जाएगी लैंग्वेज, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपका टारगेट है अपने को गॉस एलिमिनेट, अपना टारगेट है हमें gaussian elimination method से इसी इक्वेशंस को सोल्व करना है, ठीक है। पहले तो ऐसे लिख लोगे it is given that this this and this, और the given system of equations can be written as a x is equal to B लिख दिया, वेयर ये ए है, ये एक्स है, ये बी है, बट आप अलग अलग मत लिखना, इसको ऐसे लिख देना a into x is equal to B, ठीक है। अब देखिए अगर ये फोर बाई फोर का होता, दोनों चीजों में अपन साथ लेके चलेंगे भाई, ताकि आपको लैंग्वेज मेंटेन कर सको। मानो दोनों लैंग्वेज में ऐसे होता six two three seven one two five eight seven six three two three one minus one और जीरो या तीन, कुछ भी मानो, ये हमारे पास फोर बाई फोर है, ठीक है। इस इक्वेशंस में हमारे पास ये है थ्री बाई थ्री की है, तो अपन क्या बोलते हैं इधर कि first we eliminate x one, मतलब हमें इसको छोड़ के, मतलब आप ऐसे नहीं, इस सिक्स के आप क्या कर लो, सबसे पहले गोला लगाओ, इस सिक्स के आप क्या लगाओ, ऐसे गोला लगाओ, ये हमारे पास पाइवट बन गया, ये हमारे पास ही पाइवट बन गया। कब, जब ये जीरो बन जाए, ये जीरो बन जाए और ये जीरो बन जाए। ये किसका एलिमिनेट है, अगर मैं इनटू में x one x two x three लिखूं तो ये एक्स वन का है। तो हम क्या बोलेंगे, first we eliminate x one from equation two three four बोल दो, या last three equation, last three equation using first equations, taking pivot क्या है इधर six as a pivot element, then the system reduce to. तो अगर फोर होती तो यहाँ लास्ट थ्री इक्वेशन लिखते, ध्यान देना भाई, लास्ट थ्री इक्वेशन से लिखते, थ्री है तो फिर टू लिखेंगे, फिर टू है तो फिर वन लिखेंगे, वन है तो लास्ट में एक भी इक्वेशन से नहीं बचेगी, ठीक है। अब ए वन वन पोजीशन से यही हमारे पास पाइवट कहलाएगा। तो ये ऐसी लैंग्वेज तो आप फोर बाई फोर के लिए काम में लोगे, एकदम ऐसे रट के रट के या नकल करके मत लिख देना कि हाँ लास्ट टू इक्वेशंस देख लेना, वहां फोर बाई फोर में इसके अलावा तीन इक्वेशंस और बचेंगी, तो वहां लिख देना लास्ट थ्री इक्वेशंस। ये थ्री बाई थ्री का है तो हमने लिख दिया लास्ट टू इक्वेशंस, ठीक है। तो हम आपको क्या लिखना है, first we eliminate x one, first we eliminate x one from the last two equations, ये बच गई लास्ट टू इक्वेशन से, और किसको यूज में लेते हुए, using first equations and taking, ये वाला फोर है, ये पहले नंबर पे जो एलिमिनेट है यही हमारे पास एक पाइवट एलिमिनेट कहलाएगा, यही हमारे पास क्या कहलाएगा, एक पाइवट एलिमिनेट कहलाएगा। मतलब ये मैट्रिक्स हमारे पास ऐसे है, minus four three zero two two three two two three और सिक्स वन माइनस का सिक्स। देखो एक बार लिखना मत, ये ऐसे है, हमें आपको ऐसे करना है, इसके गोला लगाओ, इसके गोला लगाओ और इसके गोला लगाओ, हालांकि बदलते जाएंगे, यहाँ जीरो आना चाहिए, यहाँ जीरो आना चाहिए, तो ये पाइवट कहलाएगा। यहाँ अगर यूजिंग फर्स्ट इक्वेशन लोगे ये पाइवट कहलाएगा और ये हमारे पास आगे चल के पाइवट कहलाएगा, बट ये चेंज होंगे। अब इसको सिस्टम को रिड्यूस कैसे करना है, यानी इसको सॉल्यूशंस कैसे करना है, तो इसके लिए आप फर्स्ट रो है वो तो आप लिखिए ऐसी की ऐसी, देखो फर्स्ट रो है वो तो आप लिखिए ऐसी की ऐसी, फोर माइनस का थ्री और जीरो, फोर माइनस का थ्री और जीरो, और एक्स वाई जेड तो हमारे पास फिक्स रहने वाले हैं, और इसको छोड़ देना माइनस का सेवन, माइनस का सेवन और बाकी रहने देना, बाकी हमारे पास ये क्या होंगी, इस पाइवट की वजह से रिड्यूज होंगी, बाकी हमारे पास इस पाइवट की वजह से क्या होंगी, रिड्यूज होंगी, ठीक है। मैं यहाँ से इसे एक बार रफ कर रहा हूं, आप समझ लिख लिया होगा आपने यहाँ तक ही, ताकि अपने पास एक स्पेस ही रह जाए।
देखो ध्यान से देखो, पहली पहली इक्वेशंस को आपको ऐसे कैसे रखनी है और इसके जो आगे बी का रिजल्ट है नंबर वन पे वो भी ऐसा का ऐसा लिखना है, वो भी ऐसा का ऐसा लिखना है। क्या है हमारे पास है फोर माइनस थ्री जीरो और बराबर में कितना है माइनस सेवन। एक बार आप रफली ऐसे देख लो, एक बार हमें रफली ऐसे देख लो कि पहली पहली इक्वेशन छोड़नी है फोर माइनस थ्री जीरो और आगे माइनस सेवन है, आगे ये हमारे पास क्या है माइनस का सेवन है। अब जस्ट इसके नीचे यहाँ जीरो बनाना है, देखिए जस्ट नीचे इसके यहाँ क्या बनाना है जीरो बनाना है। तो मैं आपको ये सलाह दूंगा आप रफ में लिख लेना, ठीक है। देखो इसके नीचे हमारे पास क्या है भाई, इसके नीचे है दो, ये तो हमारे पास मास्टर की हो गई एक प्रकार से। अब इसी को देखते हुए हमें जीरो बनाना है। नीचे क्या है लिखना मत, एक बार समझना, two two three, two two three और बराबर में क्या है माइनस का टू। आगे वाले का भी ध्यान रखेंगे साथ साथ, पूरा सिस्टम ही रिड्यूस होगा, पूरा सिस्टम ही रिड्यूस होगा, ठीक है। अब अपने को क्या बनाना है, इसके नीचे जीरो आ जाए बस, इसके नीचे हमारे पास है जीरो आ जाए। अब बताओ ये जीरो कब आएगा, जब मैं इसको दो से गुणा कर दूं क्या, तो इसको दो से करूंगा दो दूनी चार, इसको भी दो से करना पड़ेगा दो दूनी चार, इसको भी दो से गुणा करना पड़ेगा दो तिया छह, और इसको भी दो से गुणा करना पड़ेगा माइनस चार। क्यों कर दिया, ताकि मैं इस चार में से इस चार को घटा सकूं। तो यहाँ टू था, इस टू को हमने टू से मल्टीप्लाई किया, तो ऐसे नहीं कि अकेला होगा, इस पूरी रो को ही आपने क्या कर दिया मल्टीप्लाई कर दिया। और अपना रफ में लिख के इसे हटा देना, अपने रफ में लिख के इसे हटा देना, ठीक है। अब आपकी मर्जी की या तो इसके अंदर से इसको घटाओ, या तो आप इसके अंदर से ये घटाओ या इसके अंदर से ये घटाओ। तो ऐसे कर लेना, ये प्लस का है ना तो सभी के माइनस साइन लगा दो, तो ये माइनस लगाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा। बताओ चार में से चार गया जीरो, माइनस का तीन और माइनस का चार माइनस का सात, जीरो और माइनस का छः माइनस का छः, माइनस का सात प्लस का चार माइनस का तीन। तो अपने पास आंसर कितना आ गया इसका, जीरो माइनस का सेवन माइनस सिक्स और थ्री। फिर आप यहीं से कटते हैं वो काट दो, कॉमन आ रहा है क्या, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह पर सात कॉमन नहीं कटेगा, पर माइनस तो हटा ही सकते हैं। पूरी को माइनस से मल्टीप्लाई करने पर नहीं काटोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, ऐसा कैसा रहने दे सकते हो, या फिर आप माइनस से ही हटा दो। तो कितने बचे जीरो सेवन सिक्स थ्री, ऐसा कैसा पर्टिकुलर लिखो जीरो सेवन सिक्स और आगे वाला कितना है इक्वल वाला थ्री है, ठीक है। ये फर्स्ट रो है, ये हमारे पास मास्टर की बन गई है, इसको रहने देना ऐसा कैसा। अब आप इसे वापस रफ कर दो, या आप तो अपने रजिस्टर से रफ में आगे से आगे बढ़ते रहना। अब इधर आ जाओ, ये थर्ड रो क्या है हमारे पास सिक्स वन माइनस सिक्स, ये रो क्या है हमारे पास है सिक्स वन माइनस सिक्स और बराबर में सिक्स है, बराबर में सिक्स है। आपको इसके नीचे भी जीरो बनाना है, आपको इसके नीचे भी जीरो बनाना है। तो चलिए जीरो बनाइए, बताओ कब बनेगा ये जीरो। ये तो चार है और ये छह है, तो क्या करें, इसके अंदर दो का भाग दूंगा तो तीन, तो आप ऐसे देख लेना एक बार, देखो ये रो है, मास्टर की है और ये हमारे पास रिड्यूस करनी है। इसको मैं दो से मल्टीप्लाई कर लूँ क्या, या तीन से मल्टीप्लाई कर लूँ। देखो इसको तीन से गुना करूंगा तो ये कितना बचेगा, चार तीय बारह, तीन तीय माइनस का नौ और ये जीरो और तीन संता माइनस इक्कीस। नीचे वाले को दो से कर दो, छह दूनी बारह, दो एकम दो, दो छिकी माइनस बारह और दो छिकी बारह, ताकि हम बारह में से बारह घटा सकें। या फिर ऐसे करो, इसमें चार का भाग दे दो पूरे में एक बचेगा, इसमें पूरे का छह का भाग दे दो एक बचेगा, तो उसमें कैलकुलेशन थोड़ी लेंथी हो जाएगी। इजी बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसके कोफिशिएंट इक्वल करने हैं। ये फोर है और ये सिक्स है, आपको पता है फोर और सिक्स का एलसीएम बारह ऐसे हैं तो दोनों डिवाइड हो जाएंगे। तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो पूरी मास्टर की को थ्री से मल्टीप्लाई करना है, चार तीन बारह, तीन तीन माइनस का नौ, जीरो और तीन संता माइनस इक्कीस, तीन संता माइनस इक्कीस। तो ये हमारे पास क्या बन गई, मास्टर की। इसको हमने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये सिक्स थी, इसको हमने टू से मल्टीप्लाई किया, बारह, दो एकम दो, दो छह की माइनस का बारह, दो छह की बारह। अलग अलग टीचर्स इसका अलग अलग मेथड बता सकते हैं। मैं सबसे सिंपल, ताकि आपके माइंड में ऐसा कुछ नहीं रहे, आपको बस प्रोसेस ध्यान में रख के चले जाएं। तो अब आप इस सेकंड वाले को बीच में से हटा दो, कोई दिक्कतें ना आए। अब इसके अंदर, अब आपकी मर्जी, चाहे इसके अंदर से ये घटाओ चाहे ऊपर वाले के अंदर से ये घटाओ, आप तो ऐसे कर लेना, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, ये जीरो बच गया, माइनस का नौ, माइनस का दो, माइनस का ग्यारह, जीरो प्लस बारह, बारह और माइनस माइनस दो एक तीन, दो एक तीन, ठीक है। और वो भी किसके, माइनस के। चाहे तो ऐसे छोड़ दो, कटते हैं वो तो काटो, इसमें भी कोई कॉमन नहीं है, माइनस साइन लगा दो, तो ये माइनस माइनस प्लस, ये माइनस और ये माइनस माइनस प्लस, तो कितने आ गए, जीरो, ग्यारह, माइनस बारह और तैतीस। कितने आ गए भाई, जीरो, ग्यारह, इलेवन, माइनस का ट्वेल्व है और आगे है तैतीस, आगे वाले का भी ध्यान रखना, आगे है तैतीस। तो ऐसे आपको ये रिड्यूस करना है। यहाँ पाइवट क्या आ गया था स्टार्टिंग में चार, तो जो पाइवट आ जाए वो पूरी रो ही हमारे पास से मास्टर की कहलाएगी। एक निक नेम दे रहा हूं मैं आपको ऐसे ही, ताकि आपकी कोई गलती ना हो, है ना। अब देखो आप एक बार वापस इसी लैंग्वेज को पढ़ के देखो, मजा आ जाएगा। क्या कह रही है लैंग्वेज कि first we eliminate x one, मतलब पहले हम एक्स वन को गायब करेंगे। कहां से गायब करेंगे भाई, from the last two equations. कौन सी लास्ट टू इक्वेशन से, ये इसकी दो लास्ट इक्वेशन से, using first equation. Last two equation कौन सी है लास्ट टू इक्वेशन, ये लास्ट इक्वेशन से using first equation and taking for pivot, मतलब इसकी हेल्प से आपने ये बना दिया। तो यहाँ एक्स वन गायब हो गया इक्वेशन नंबर सेकंड से, यहाँ गायब हो गया, करके देख लो, जीरो इंटू एक्स, एक्स गायब हो गया, एक्स गायब हो गया। तो अब यहाँ देखो आप एक्स वन मत लिखना, क्योंकि हमें क्या दिया हुआ है, एक्स वाई जेड दिया हुआ है, तो आप एक्स एलिमिनेट लिखो। और अगर आपको x one, x two, x three और एक्स फोर देता है तब आप एक्स वन को एलिमिनेट लिखो। तो यहाँ आप ध्यान से देख लेना, आगे एक्स वाई और जेड था तो आप एलिमिनेट एक्स कर लो, ठीक है भाई, वो वन काट दो, क्योंकि मैंने ध्यान नहीं दिया, सिंबल हमें इस प्रकार से दे रखे हैं। ओके, तो आप ये एक इक्वेशंस लेके आ गए हो, ठीक है भाई, आप ये एक इक्वेशंस लेके आ गए हो। अब इसी को आप अप्लाई कर दो, इसी प्रोसेस को हम आगे बढ़ते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे और बड़े ही आराम से अपने ये बात समझ में आती जाएगी कि इसे किस प्रकार से हमें सॉल्व करना है। ठीक है, अब देखो फिर से क्या लिखोगे, फर्स्ट एक ही बार तो हमने कर दिया, अब आ जाओ सेकंड, अब आ जाओ आप सेकंड के ऊपर। आपको गोला नहीं लगाना, आपको एक बार मैं आपकी जानकारी के लिए बताता हूँ। इसके नीचे जीरो बन गया, अब किसके नीचे जीरो बनना चाहिए, इसके नीचे। देखो अब हमारे पास किसके नीचे जीरो बनना चाहिए, जस्ट इसके नीचे। तो ये तो हमने एक बार अप्लाई कर दिया इस प्रोसेस को। अब फर्स्ट के बाद आ जाओ second, second we eliminate, we eliminate. अब किसको करेंगे, सेवन, ये किसका है, ये एक्स का है तो ये वाई का है। अब अपने को क्या करना है, y from the last two equation लिखूं क्या, from the last two equation लिखूं या ओनली लास्ट इक्वेशन लिखूं, तो आप बताइए हम कहां पहुंच गए, इससे यहां से गायब करना तो एक ही इक्वेशन बची, फ्रॉम द लास्ट इक्वेशन से यूजिंग सेकंड इक्वेशन। पहले तो हमने यहां फर्स्ट इक्वेशन को काम में लिया था, अब किसको लेंगे, using second equation. Yes, using, पहले तो हमने एक नंबर वाले में पाइवट था, अब हम किसको काम में लेंगे, using second equation and taking, and taking, and taking. बोलो यहां पाइवट कितना था, फोर, अब की बार सेकंड में कौन आ गया पाइवट, ये सेवन। अब की बार किस में आ गया पाइवट, सेवन आ गया, तो टेकिंग सेवन, और सेवन हमारे पास क्या है, एक पाइवट एलिमेंट है, एक हमारे पास है पाइवट एलिमेंट है, और पाइवट एलिमेंट का मतलब इसके नीचे जितने भी लिखे जाएंगे वो रिजल्ट जीरो आना चाहिए। जैसे देखो फोर के नीचे सभी जीरो हैं, उस कॉलम में किसी कॉलम में किसी एलिमेंट के नीचे यदि सारे जीरो होते हैं तो ऊपरी ऊपर वाला ये एलिमेंट है, यही हमारे पास पाइवट एलिमेंट कहलाता है। तो यहां हमारे पास पाइवट कौन आ गया, सेवन आ गया। As a pivot element then the system reduce to, then the system reduce to, तब हमारे पास ये सिस्टम किस प्रकार से रिड्यूस होगा, तब ये हमारे पास सिस्टम किस प्रकार से रिड्यूस होगा। तो आप ध्यान दीजिए हमें क्या करना है, सेकंड अप्रोक्सीमेशंस पे आ गए, सेकंड वी एलिमिनेट वाई, पहले हमने एक्स गायब किया, अब हम आ गए वाई से, फ्रॉम द लास्ट इक्वेशंस, तो वाई के बाद हमारे पास ओनली एक इक्वेशन बची, लास्ट इक्वेशन है, यूजिंग सेकंड इक्वेशन से एंड टेकिंग पाइवट क्या है, सेवन है, as a pivot eliminate then the system reduce to, then the system reduce to. अब आपके पास ये सिस्टम कैसे होगा, तो ध्यान दीजिए, सेकंड हम पोजीशंस पे चल रहे हैं, यहां आने के बाद फर्स्ट रो को आप ऐसा कैसा छोड़ दीजिए, फर्स्ट रो को आप ऐसा कैसा छोड़ दीजिए, ये हमारे पास माइनस फोर, ये माइनस का थ्री और ये हमारे पास जीरो, ये फिक्स आ जाएंगे एक्स वाई एंड जेड। और ये हमारे पास इक्वल में क्या आ जाएगा, फर्स्ट रो को आपको ऐसा कैसा छोड़ना है, माइनस का सेवन, माइनस का सेवन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एलिमिनेट वाई का करना है, किसके, लास्ट इक्वेशन का करना है। यहाँ लास्ट इक्वेशन का करना है तो आप सेकंड भी ऐसी की ऐसी लिखो, सेकंड भी यहाँ से देख के आप ऐसी की ऐसी लिखो, ये जीरो और ये सेवन, गोला मत लगाना भाई, मैं केवल समझाने के लिए लगा रहा हूँ, ये सिक्स और ये थ्री, इसको आप रखिए ऐसा का ऐसा। अब ये बताइए हमारे पास पाइवट कौन है, सेवन, पाइवट कौन है, सेवन, तो हमारे पास मास्टर की कौन सी बन गई, जीरो सेवन सिक्स, और इक्वल में क्या है, थ्री, इक्वल में क्या है, थ्री। अरे यहाँ पाइवट कौन है, सेवन, ये वाली सेकंड, तो अब यहाँ जीरो आना चाहिए, अब हमारे पास यहाँ जीरो आना चाहिए, तो इसको आपने क्या बना दिया, मास्टर की। अब जो भी घटाएंगे वो हम इसी से मल्टीप्लाई या गुना करके घटाएंगे। किसको करना है भाई, हमें किसको करना है, फ्रॉम द लास्ट इक्वेशन का करना है, किसकी मदद से, यूजिंग सेकंड इक्वेशन। तो ये आगे देखो, ये ये फर्स्ट इक्वेशन थी, ये सेकंड इक्वेशन, इस सेकंड इक्वेशन को आप मास्टर की बनाइए, जिसके अंदर हमारे पास ये पाइवट है। पाइवट होने का मतलब जस्ट इसके नीचे हमारे पास जीरो बनाना ही बनाना है। ध्यान दीजिए, इधर लेफ्ट राइट में नहीं देखना, जो पाइवट है हमें थर्ड रो का या थर्ड इक्वेशन का यहाँ जीरो बनाना है। ओके, चलो लिखिए, यहाँ थर्ड रो क्या है हमारे पास, एक बार ऐसी की ऐसी लिखिए, ये थर्ड रो है हमारे पास जीरो, ये थर्ड रो है हमारे पास जीरो, ये इलेवन, ये माइनस का ट्वेल्व है और ये थर्टी थ्री, ये हमारे पास है थर्टी थ्री है। ठीक है भाई, ये थर्ड रो यहाँ नहीं लिखनी है, इसको तो एलिमिनेट करना है, ये हमारे पास है थर्टी थ्री है। तो मैं एक बार ये लैंग्वेज यहाँ से रफ कर देता हूँ। अब ये धीरे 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 ये आपके लैंग्वेज भी समझ में आ गई होगी। ठीक है, ऐसे अपने को रिड्यूस करते जाना है इस सिस्टम को। तो ध्यान देना, हमें यहाँ जीरो बनाना है, हमें क्या करना है, यहाँ जीरो बनाना है। यहाँ जीरो कब आएगा, ये तो सेवन है और ये इलेवन है, और सेवन और इलेवन का एलसीएम भी ये सेवेंटी सेवन होता है। तो आप ऊपर वाली इस मास्टर की को आप ग्यारह से मल्टीप्लाई करो, तो जीरो को ग्यारह से करेंगे, सात को ग्यारह से करेंगे, ग्यारह सात सतहत्तर, छः को करेंगे ग्यारह छिकी छियासठ, और इसको ग्यारह से करेंगे ग्यारह तीय तैतीस। ध्यान दीजिए हमने क्या किया, इन दोनों को बराबर बनाने के लिए, क्योंकि पाइवट हमारे पास यही था, इसको हमें जस्ट इसके नीचे जीरो बनाना, तो इसके ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दो, और इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको सेवन से मल्टीप्लाई करो तो जीरो, ग्यारह को सात से करेंगे सतहत्तर, बारह को सात से करेंगे तो बारह सती चौरासी, हाँ चौरासी, फिर तैतीस को सात से करेंगे दो सौ इकतीस। बहुत वीक है भाई, यहाँ से टेंथ लेवल मैथ, और आपको पता है हायर लेवल मैथ में चलते चलते ये गायब हो जाता है एक प्रकार से, और लोग कहते हैं आप मैथ पढ़ाते हो आपको ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते, है ना, और आप समझ नहीं सकते, आप तो समझ सकते हो, वो क्या समझे कि अपन क्या पढ़ाते हैं। ओके भाई, ये पाइवट के नीचे वो क्या हो गया, इक्वल हो गए। अब आप क्या करो, या तो इसमें से इसको घटा लो या इसमें से इसको घटा लो, एक ही बात है। ये लो, इसको माइनस कर दिया, ये प्लस कर दिया और ये माइनस कर दिया, तो ये जीरो और जीरो कितना बचेगा, जीरो, स्वतंत्र में से स्वतंत्र गए जीरो, ये ऐड हो जाएंगे डेढ़ सौ, और दो सौ इकतीस में से तैंतीस गए, ये तो सीधे सीधे तैंतीस, दो कम कर दो एक सौ अठानवे, प्लस नहीं देखो माइनस का है, ये प्लस का नहीं, माइनस दो सौ इकतीस ना, ये एक सौ अठानवे आ गए। अब ये कटते हैं उसको और काट लो, देखो दो कैसे काटें, तीन से काटें क्या, तीन पंजो पंद्रह और तीन छिकी अठारह, एक अठारह, तीन छिकी अठारह, तीन से काट लो चाहिए, एक ही बात है ना, और, और छोटा कर दो, दो से काट लो इसको, ये पच्चीस और ये तैतीस, ये तैतीस, मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा भाई, इधर ये आ जाएगा जीरो और जीरो, और तो नहीं कटेंगे ना, ये प्लस का पच्चीस और ये माइनस का तैतीस, एक कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ माइनस लगाओ तो यहाँ प्लस लगा दो, ऐसे छोटी छोटी बातों के वो नहीं करते। यहाँ मान लो माइनस आ गया, यहाँ प्लस कर दो, पूरे को आप कॉमन बना दो। इस प्रकार से करके देखो क्या इस सेवन के नीचे जीरो आ गया, यस। अब आप देख सकते हैं क्या ये हमारे पास अपर ट्रायंगुलर बन गया, ये देखो ऊपर वाला क्या बन गया, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये तीनों जीरो बन गए हैं, ठीक है। फर्स्ट में ये पाइवट था, सेकंड में हमारे पास ये पाइवट हो गया, थर्ड हमारा फोर्थ होती तो हम इसी पर फोर्थ और होती तो हम एक बार और चल लेते, यहाँ लिखते third we eliminate Z from the last equation, from the last, वहां टू बचती, पहले फोर थी, फिर थ्री आता, फिर टू आता, फिर ऐसे using second third and taking pivot लेते चलो, किसको क्या जीरो बनाना है, और ऐसे लिखते चलो, then the system reduce to. तो यहां तक हम पहुंचते पहुंचते यहां तक आ गए हैं। मेरे हिसाब से यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी, ये प्रोसेस अभी बार बार चलेगी, रिवाइज कर लेना आप इसी लेक्चर्स को दोबारा से, अगर कोई दिक्कत आए तो बड़े ही आराम से समझ में आ जाएगी। बस टारगेट ध्यान दो, पाइवट के नीचे जीरो बनाना है, ऊपर क्या आ रहा है हमें उस बात से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास लैंग्वेज आ गई। अब आपका काम बन गया है, ये हमारे पास अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स आ गई है। अब आप इसे सोल्व करके लिख लो, अब आप इसे सोल्व करके लिख लो। कैसे करेंगे भाई, फोर इंटू एक्स दैट इंप्लाइज का साइन लगा देना। ये क्या बचेगा, four into x minus three into y plus zero into z लिखने की जरूरत नहीं है, और माइनस का सेवन। यानी ये तो हमारे पास जो एक नंबर की इक्वेशन है, हर बार ऐसे क्वेश्चन में ऐसी की ऐसी ही आएगी। अब देखो zero into x seven into y seven into y plus six into z is equal to is equal to three is equal to three. फिर zero into x plus zero into y plus twenty five z plus twenty five z is equal to minus thirty three. ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख देना ताकि एक प्रकार से आपको ठीक ठीक दिखाई दे जाए। ये है माइनस सेवन, ये आ जाएगी seven x plus sorry seven y plus six z is equal to three is equal to three, और ये हमारे पास कितनी आ जाएगी twenty five z, twenty five z is equal to minus का थर्टी थ्री। और आप देखोगे ये एक प्रकार से ऐसे घटता आ रहा है। देखिए ये हमारे पास ऐसे आ रहा है, घटता हुआ आ रहा है, ऊपर का एक ट्रायंगल बन रहा है, अपर ट्रायंगल में नीचे जीरो की ओर आ रहा है। अब यहाँ लिखोगे then using back substitution, last yes last में आपको ये क्या लगाना है, आपको यूजिंग काम में लेना है बैक सब्स्टिट्यूशन, बैक सब्स्टी मीनिंग लिख लो S U B S T I T U T I O N, पश्च विधि बोला करते थे। Then using back substitution substitution we get. Back substitution का मतलब पीछे चलते जाइए, पीछे चलते जाइए। कैसे? सबसे पहले इस इक्वेशंस को काम में लीजिए, सबसे पहले इस इक्वेशंस को काम में लीजिए। ये क्या है, ट्वेंटी फाइव इंटू जेड, दो सौ बावन मत समझ लेना भाई, ये जेड है, is equal to minus thirty three. तो यहां से आप जेड की वैल्यू निकाल सकते हो ना, जेड इज इक्वल टू कितना आएगा, minus thirty three upon twenty five. भाग दें, पच्चीस से कम पच्चीस अस्सी, कैलकुलेटर से दे लेना भाई भाग आप, ठीक है, आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल होगा तो वहाँ उसको समझदारी दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, गलती ना हो आप आपसे नहीं तो कम से कम मेरे से तो ना हो। One point three two, one point three two मतलब हमारे पास z कितना आ गया है, माइनस का वन पॉइंट थ्री टू। हमारे पास स्मॉल z की वैल्यू कितनी आ गई है भाई, माइनस वन पॉइंट थ्री टू। ठीक है, अब बैक सब्सटीट्यूशन क्यों लगाया, पहले हमने ये निकाल लिया, अब ये z की वैल्यू आप यहां रखिए, आप इसको इक्वेशंस नाम दे सकते हैं, इक्वेशंस वन टू एंड थ्री। लास्ट में आके अब बोलोगे नाउ फ्रॉम इक्वेशन थ्री, Now from equation three ऐसे आ गया। अब आप इक्वेशन टू से निकालिए, again from equation two, again from equation two, again from equation two. Equation two क्या कहती है, seven y, seven y plus six into z, और जेड की वैल्यू आप निकाल चुके हो, is equal to three, is equal to three. तो यहां से आप y की वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो पहले तो ये इधर चला जाएगा, ये कितना बनेगा, ये चला जाएगा six multiply one point three two, ये आ गया seven point nine two, seven point nine two इधर जाके तीन में से घट जाएगा, तीन में से घट जाएगा सेवन पॉइंट नाइन टू, कैलकुलेटर से काम में ले लेना। अब जो वैल्यू आई है इसकी, ये इधर जाके इसमें आप सेवन का भाग दे देना, भाई इधर ये माइनस की है, इधर जाके प्लस की हो जाएगी, सॉरी ये सेवन पॉइंट माइनस थ्री इधर जाके प्लस की हो जाएगी। तो ये वन पॉइंट थर्टी टू को मल्टीप्लाई करोगे आप सिक्स से, इसमें ऐड हो जाएंगे थ्री, इसमें आप भाग दोगे किसका, सेवन का, इसमें आप भाग दोगे सेवन का, तो ये वन पॉइंट फाइव सिक्स आ रहा है भाई, ये हमारे पास आ रहा है कैलकुलेटर की हेल्प से one point five six, one point five six, यानी जेड की वैल्यू हमारे पास कितनी आई थी one point three two, small z हमारे पास कितना आया था वन पॉइंट माइनस के अंदर आया था वन पॉइंट थ्री टू। तो जेड की वैल्यू निकाल के हमने इसके जस्ट पीछे वाले में रख दी, जिसको बैक सब्सटीट्यूशंस बोलते हैं, निस्थापित प्रतिस्थापित कीजिए, यहां रख दी। अब y की वैल्यू आ गई है, z की वैल्यू आ गई है, ये कहां रखनी है, इक्वेशंस वन में। अगेन फ्रॉम इक्वेशंस वन, लास्ट में क्या लिखोगे आप, अगेन फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है भाई। अब क्या लिखोगे, अगेन फ्रॉम इक्वेशंस वन, यही वैल्यू आप निकाल के किस में रख दोगे, इस इक्वेशंस नंबर वन के अंदर। अगेन फ्रॉम इक्वेशन वन, यही वैल्यू निकाल के हम किस में रखेंगे, इक्वेशंस वन के अंदर। क्या कहती है इक्वेशन से, four into x minus three into y, y की वैल्यू कितनी आई है one point five six plus zero into z लिखने की जरूरत नहीं है, और माइनस का सेवन। तो ये इसको मल्टीप्लाई करो, three multiply one point five six, calculator रहेगा, ये माइनस का इधर जाके प्लस का हो जाएगा, इसमें से माइनस सेवन को ऐड कर दो तो ये आंसर आ जाएगा हमारे पास है टू पॉइंट थ्री टू, फिर चार का इसमें चला जाएगा भाग, ये समझाने की जरूरत नहीं है। तो ये आंसर आ जाएगा minus zero point five eight, minus zero point five eight. और आपको पता है यही हमारे पास अपना एक्चुअली टारगेट था कि कैसे भी करके अपन दिए गए क्वेश्चंस के अंदर हम एक आंसर्स निकाल के ले आए जिसके अंदर एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू और जेड की वैल्यू आ जाए। बहुत सारे तरीके हैं अपने को करने के, दस बारह विधियां हैं, पर अपने को क्वेश्चंस में बाकायदा नाम लिख के देगा। ठीक है भाई, अपने को क्वेश्चन में नाम लिख के देगा, हमें उसी मेथड से करना है। जैसे यहाँ गॉस एलिमिनेशन दे रखा है, इस प्रकार दे रखा है, तो इसके अंदर बैक सब्सटीट्यूशन से लगता है और एक अपर ट्रायंगुलर शेप बनती है। अरे इसको बना के देखो, ये हमारे पास एक ट्रायंगुलर बन गया, कौन सा, अपर ट्रायंगुलर शेप। ठीक है, तो इसे बिल्कुल शॉर्ट में याद रखने के लिए गॉस एलिमिनेशन को आप कैसे याद रखोगे, ये एक प्रकार से हमारे पास है अपर ट्रायंगुलर बनना चाहिए, ये हमारे पास अपर ट्रायंगुलर बनना चाहिए। उसके बाद हम इसमें बैक सब्सटीट्यूट लगा देंगे। ठीक है, बैक सब्सटीट्यूशंस लगा के अपन अपना आंसर से निकाल लाएंगे। तो ये आंसर अभी पूरा नहीं हुआ है या पूरा हो गया, बस एक लास्ट लाइन और लिख देना। सो हियर, देखो लास्ट लास्ट में क्या लिखोगे, देयरफॉर द सॉल्यूशंस ऑफ, देखो लास्ट ही लास्ट में आप क्या लिखोगे, therefore, therefore the solutions of, therefore the solutions of a given system of equation, therefore the solutions of a system of equation, system of a equation is given by, is given by, किस प्रकार से दिया जाएगा भाई, x का आंसर हमारे पास कितना आया, माइनस का पॉइंट फाइव एट, y का आंसर कितना आया one point five six, and small z का आंसर कितना आया माइनस का वन पॉइंट थ्री टू। और यही हमारे पास इसके आंसर हैं। अब आप खुद सेटिस्फाई हो, इसके लिए आप किसी भी एक इक्वेशंस में रख के इसे सेटिस्फाई कर लो, जरूरी नहीं है आप ऊपर वाले में रखो, एक बार इसमें रख के देखो। तो ये क्या है, टू इंटू एक्स, यानी टू को मल्टीप्लाई करो माइनस पॉइंट फाइव एट से, तो टू को मल्टीप्लाई किया, टू इंटू एक्स आ गया हमारे पास minus one point one six plus two y, इसको टू से मल्टीप्लाई करो वाई को वन पॉइंट फाइव सिक्स, ये आ गया प्लस का थ्री पॉइंट वन टू, एक बार जांच कर रहे हैं आंसर की, प्लस थ्री जेड, जेड की वैल्यू कितनी है हमारे पास है माइनस का वन पॉइंट थ्री टू, तो ये कितनी आ जाएगी माइनस का थ्री पॉइंट नाइन सिक्स, माइनस का थ्री पॉइंट नाइन सिक्स। अब आप इसको ऐड करके देखो कैलकुलेटर की हेल्प से, माइनस टू आ गया तो हमारा रिजल्ट सत्य है, अदरवाइज हमारा रिजल्ट सत्य नहीं है। तो ये प्लस के अंदर थ्री पॉइंट वन टू, माइनस के अंदर थ्री पॉइंट नाइन सिक्स, और ये आंसर हमारे पास एक्यूरेट माइनस टू आ रहा है। ये रिजल्ट्स हमारे पास इसका एक्यूरेट माइनस टू आ रहा है। It means that solutions will be satisfy. और हमने जो आंसर्स निकाला है वो तीनों वैल्यू एकदम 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 सही है। लैंग्वेज किस प्रकार से लिखोगे और किस प्रकार से आपको पाइवट करके इसको रिमूव करना है, ये मैं आपको सिखा चुका हूँ।
ठीक है, अब दोबारा सेम ऐसा ही क्वेश्चंस बताने का कोई फायदा नहीं है, आप इसे दोबारा से रिवाइज कर लेना तो बचे हुए कोई और डाउट्स आ जाएंगे। अब इसका दूसरा वाला और पार्ट करेंगे ताकि हमारे पास इसके अंदर से कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है भाई, तो ये तो हो गया हमारे पास क्वेश्चंस नंबर एट, जिसके अंदर मेथड कौन सा था, गॉस एलिमिनेट एलिमिनेशन मेथड। अब इसको शॉर्ट में कैसे याद रखोगे कि एक तो अपर ट्रायंगुलर बनना चाहिए, उसके बाद इसके अंदर हम बैक सब्सटीट्यूशन से अप्लाई कर देंगे। तो ये हमारे पास इस विधि से ये आंसर्स कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। ठीक है भाई, तो ऐसे करके हमें एक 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 करके इस क्वेश्चंस को हल करने की कोशिश करना है। और उम्मीद है एक ही लेक्चर में अभी तक बोर नहीं हुए होंगे, इसलिए हम इसका लगे हाथ दूसरा वाला मेथड और देख लेते हैं। ठीक है, पहले तो अब इसमें होमवर्क लिखो, होमवर्क लिखो। इसी क्वेश्चंस में आपको सेम प्रोसेस अप्लाई करना है और बुक के हिसाब से मैं आपको क्वेश्चंस लिख के दे देता हूं। क्वेश्चंस नंबर नाइन को लिखो, क्वेश्चंस नंबर नाइन लिखो, लिखो नेक्स्ट, ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो क्वेश्चंस नंबर नाइन है हमारे पास, एक तो एक्सरसाइज का क्वेश्चन रह गया थ्री पॉइंट थ्री हमने करवा दिया, थ्री पॉइंट फोर का क्वेश्चन नंबर एट था ना, ये क्वेश्चन नंबर नाइन लिखो। ये जेपीएच की बुक में थ्री पॉइंट फोर का क्वेश्चन एक्सरसाइज में मैं यहाँ लिख देता हूँ, four x one minus two x two, four x one minus two x two, four x one minus two x two plus x three बराबर पंद्रह, plus x three is equal to fifteen, minus तीन एक, माइनस तीन एक plus four x three, plus four x three is equal to eight, x one minus x two, कहीं मैं दूसरे की स्टेप ना लिख दूं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, मैं तो लिख के चला जाऊंगा पर आप परेशान हो जाओगे। Is equal to one three, is equal to one three. मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ, कोई दिक्कत है या कोई लिखने में सही है भाई। ठीक है, यही क्वेश्चन है बाई gaussian eliminate method, यानी जो क्वेश्चन नंबर आपको एट बताया है सेम इसी की तरह आपको अप्लाई करना है, इतना सा फर्क है। पहले वाले में क्या था हमारे पास यहाँ एक्स वाई जेड थे, तो हमने लैंग्वेज में लिखते वक्त एक्स वाई जेड लिख दिए। अब आपको क्या करना है, x one x two x three लगा लेना। तो ये भी हमारे पास थ्री बाई थ्री ऑर्डर की ही है। इसका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री पॉइंट फोर का, इसका आंसर आ जाएगा x one is equal to two. आप ईमानदारी के साथ अपने आंसर्स मैच करोगे तो एक्स वन हमारे पास टू आएगा। वैसे भी आपका जो आंसर है वो सेटिस्फाई होना चाहिए और ये यूनिक सॉल्यूशन होते हैं। यूनिक मतलब उसका दूसरा कोई रिजल्ट नहीं आएगा, फिक्स आंसर होते हैं। यूनिक का मतलब ऐसे समझो वो चीज़ एक ही है, उसका जैसा दूसरा रूप ही नहीं है। करके देख लो इस इक्वेशन में एक बार रखो, एक्स वन की जगह टू, यहाँ रखो माइनस का टू तो माइनस माइनस प्लस का टू, एक्स थ्री की जगह रखो तीन, तीन तीन नौ और नौ और दो चार, चार तेरह, मतलब आंसर अपना सही है। तो आप ईमानदारी के साथ इसका सॉल्यूशंस निकालेंगे। क्वेश्चंस नंबर नौ है, ये आपके लिए एज ए होमवर्क काम करेगा, ठीक है भाई। क्वेश्चंस नंबर नाइन है, ये अपने पास है होमवर्क हो गया। इसका मैं एक बार पीडीएफ नोट्स में नहीं दूंगा क्योंकि बहुत टाइम लगता है इसको लिखने में और अब अपने पास फिलहाल वक्त नहीं है, बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, क्योंकि मेरे को तो आपको सातों पेपर पढ़ाने हैं, आप तो कोई फाइव तीन पेपर ऑप्शनल में सेलेक्ट करोगे, बट मैं भी मेरे को सभी बताने हैं, इसलिए तो आप कर लोगे, मुझे पूरा पूरा विश्वास है, इतना मैंने डिटेल से बता दिया है। फिर इसी का एक दूसरा और क्वेश्चन लिखो ताकि आपकी बढ़िया से बढ़िया प्रैक्टिस हो जाए। क्वेश्चन नंबर टेन लिखो, और क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है एक एग्जाम्पल, ताकि बुक्स में भी कुछ छूटे नहीं, हर एक चीज़ अपनी पढ़ी हुई नज़र आए, है ना। बुक में एग्जाम्पल नंबर थ्री पॉइंट फाइव का है, बुक नहीं है कोई बात नहीं, आप यहाँ क्वेश्चंस लिख देता हूँ आपको, इसे सोल्व करने की आप पूरी पूरी कोशिश नहीं, रिजल्ट चाहिए हमें। अपन कोशिश पे विश्वास ही नहीं करते कि अपन कोशिश करेंगे हल करने के लिए, आपको करना है तो करना ही है, ठीक है। तो ये है हमारे पास है five x one minus two x two plus x three is equal to four, plus x three is equal to four, seven x one plus x two minus five x three is equal to eight, three x one plus seven x two, three x one plus seven x two plus four x three is equal to ten, is equal to ten. ये भी हमें gaussian elimination method से है और ये क्वेश्चन नंबर टेन भी आपके लिए क्या है भाई, होमवर्क का काम करेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन टेन भी आपको क्या करना है, इसके अंदर होमवर्क करना है और इसके सॉल्यूशंस आपके पास आ जाएंगे जब आप आंसर्स निकालोगे, काफ़ी बड़े आएंगे। कैलकुलेटर की हेल्प लेना पूरी पूरी, चाहे पॉइंटों में निकाल लेना भाग देके, कोई दिक्कत नहीं है, आपका बस आंसर से सेटिस्फाई होना चाहिए। थ्री टू सेवन और x three is equal to four six upon three two seven, three two seven. Book में मत देखना, बुक में ये अलग तरीके से लिख रहा है, मैंने जो मेथड्स बताया आपको वही अप्लाई करना है और ये अपना आंसर आ गया, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास दो क्वेश्चन हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर टेन, ये आप एज ए होमवर्क के रूप में आप काम में लाओगे, ठीक है। तो चलो, और कोई क्वेश्चंस नहीं है gaussian एलिमिनेशन से रिलेटेड, तो आप इस क्वेश्चंस को कर लेना। तो क्वेश्चंस नंबर नाइन एंड टेन मैं आपको लिखवा चुका हूं, ये आपको एज ए होमवर्क के रूप में काम में लेने हैं। अब आप आ जाओ क्वेश्चंस नंबर इलेवन के ऊपर, ठीक है भाई। अब आप आ जाइए क्वेश्चंस नंबर इलेवन के ऊपर। उम्मीद है बोर नहीं हुए होंगे, काफी अच्छे से समझ में आया होगा। अब ये जो गॉस एलिमिनेशन चल रहा है इसी को दूसरी बार करेंगे, थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म में लेके।
यह थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म में लेकर, ठीक है। और ये मैं थ्री की बजाय फोर वाला ले लूँ तो शायद अच्छा रहेगा। टाइम हमें ज़रूर लगेगा, थोड़ा बहुत टाइम ज़रूर लगेगा, पर थ्री बाई थ्री की बजाय फोर बाई फोर ले लूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा, है ना भाई। थ्री बाई थ्री की बजाय फोर बाई फोर ले लूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं क्वेश्चंस देखता हूँ फोर बाई फोर का। अगर मैं बुक से करवाता तो ये थ्री बाई थ्री का ही है, एक्सरसाइज से करवाता, सॉरी करवा तो बुक से रहे हैं। अब एक एग्जाम्पल देखो आप, एक चार वाला ले लेते हैं। ये एग्जाम्पल थ्री पॉइंट सिक्स है, ये हमारे पास है एग्जाम्पल थ्री पॉइंट सिक्स का है, फोर वेरिएबल है इसलिए ये बेटर रहेगा। क्वेश्चन है हमारे पास, solve the systems of equation से two x one plus x two, two x one plus two x two, two x one plus two x two plus x three plus x three plus two x four plus का two x four is equal to seven. Second equation है हमारे पास x one minus two x two minus x four is equal to two. Third है हमारे पास three x one minus x two, three x one minus x two minus two x three minus x four is equal to three. फिर है x one minus two x four, x one minus two x four ये है हमारे पास जीरो। और है बाई गॉसियन गॉस एलिमिनेशन मेथड आगे, और है यूजिंग, इसी क्वेश्चन में आगे हमें दे दिया यूजिंग पार्शियल, हमें दे दिया यूजिंग पार्शियल पाइवट। और पाइवट मैं अभी अभी आपको समझा चुका हूं कि कौन से पाइवट होते हैं। अब हमें इसकी हेल्प से क्वेश्चंस को करना है, अब हमें इसकी हेल्प से क्वेश्चंस को करना है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चंस हमारे पास बहुत ही शानदार हैं, एग्जाम में आप बहुत आराम से इस क्वेश्चंस को पहचान जाओगे। और इस भरोसे मत रखना कि हमारे पास ये बुक में से कौन से एग्जाम्पल पूछा गया है, क्वेश्चंस पूछा गया है। आप तो मेथड के ऊपर नाम देखना और अपना जो प्रोसेस चल रहा है उस प्रोसेस को अप्लाई कर दीजिए, चाहे कितना भी नया क्वेश्चन सबको बना के दे, आप बड़े ही आसानी के साथ इसे कर लोगे, ठीक है। तो देखो क्या दे रखा है हमें क्वेश्चंस के अंदर, solve the systems of equations by, और पहले वाले में तो क्या क्या था, ओनली इतना था कि गाउस का एलिमिनेशन मेथड। पहले में तो कितना था, ओनली गाउस का एलिमिनेशन मेथड। अब की बार लिख के देगा बाकायदा, नहीं लिख के देगा तो पहले वाला मेथड अप्लाई करेंगे। अब की बार बोल दिया कि आप यूजिंग पार्शियल पाइवट, अब तो भाई यूजिंग पार्शियल पाइवट, यानी आपको पाइवटिंग का उपयोग करते हुए करना है। तो देखिए प्रोसेस पहले वाली ही रहेगी, बस हल्का सा चेंजमेंट होगा। तो हर बार की तरह चलो इसके सॉल्यूशंस में कुछ लिखने की कोशिश कीजिए। मैं थ्री बाई थ्री का लेके भी बता सकता था, थोड़ा टाइम कम लगता, पर लगे हाथ आप टाइम दे जाओ, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो क्या लिखोगे भाई, सबसे पहले इट इज गिवन दैट, क्या लिखेंगे भाई अपन, it is given that, okay. फिर ऐसी की ऐसी चारों इक्वेशन से लिख दोगे। इतना लिखने के बाद क्या लिखोगे, the given equations of system, the given system of equation, the given system of equation can may be written as, can be written as, can be written as, इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है। किस प्रकार लिखा जा सकता है भाई, A X is equal to B, where लिखने की जरूरत नहीं है, ए ऐसा है बी ऐसा है, डायरेक्ट लिखा दो इस प्रकार से करके कि ये क्या है हमारे पास, देखिए टू है, एक्स टू कितना है टू है, एक्स थ्री कितना है वन है, और ये कितना है टू है, ठीक है। सेकंड में आ जाओ, एक्स वन कितना है वन है, ध्यान से देख लेना, एक्स टू कितना है माइनस का टू है, एक्स थ्री कितना है, यहां माइनस एक मत कर देना, है ही नहीं एक्स थ्री, इसका मतलब जीरो है। एक्स फोर कितना है माइनस वन। फिर हमारे पास एक्स वन कितना है थ्री है, एक्स टू माइनस वन, ये माइनस का टू और ये माइनस का वन। अब आ जाओ एक्स वन कितना है वन है, देखो एक्स वन हमारे पास कितना है वन है, एक्स टू कितना है है ही नहीं, इसका मतलब जीरो, एक्स थ्री है ही नहीं, इसका मतलब जीरो, एक्स फोर कितना है माइनस का टू है। और यहां हम क्या लगाएंगे X one X two X three X four. कभी कभार आपको एक्स वाई जेड और टी लिख के देगा तो आप एक्स वाई जेड टी लिखिए। अगर X one X two X three X four दे रखे हैं तो आप X one X two X three और एक्स फोर लिखिए। तो ये ए आ गया, ये एक्स आ गया, बी क्या है सेवन टू थ्री जीरो, ये हमारे पास क्या है सेवन टू थ्री और जीरो। भाई पहले वाले में मेथडों में क्या करते थे, where A is equal to this, X is equal to this and B is equal to this, या इसको आप ऐसे लिख लो A X is equal to B, ठीक है। पहले तो टेबल सही रखना, जो एलिमेंट्स गायब है, जो वेरिएबल गायब है उसको जीरो लिख के इसको एडजस्ट करना, ठीक है। अब यहां आने के बाद आपको क्या करना है, एक आयुगमेंट मैट्रिक्स लिखनी है। आपको क्या करना है, then the so here so augment augment matrix, augment matrix is given by, is given by, so augment matrix is given by, ठीक है। देखो इसको आयुगमेंट मैट्रिक्स के रूप में लिखेंगे और आप ऐसे बोलोगे ए और बी, ए और बी, देखो दो तरीके हैं, या तो आप ऐसे लिखिए ए और बी, या तो आप ऐसे लिखिए ए और बी, या आप हल्का सा ऐसे बार लगा दीजिए, ऐसे थोड़ा चेंज होगा, हल्का सा एक ही बार लगा दीजिए ऐसे, ठीक है, ए और बी, या तो ऐसे लिख दीजिए या आप ऐसे लिख दीजिए। मतलब हम इसको पूरे को एक साथ लिखना चाहेंगे, हम इसको पूरे को क्या करना चाहेंगे, एक साथ लिखना चाहेंगे। कब करना है ये काम आपको, जब आपको पार्शियल पाइवट दे तब करना है, ठीक है भाई। मैं सिंपल मेथड से बता सकता हूं, बट ये स्टैंडर्ड मैटर है, स्टैंडर्ड मेथड है जो आगे चल के आपके सी एस आई और नेट में भी काम आएगा, क्योंकि वहां पाइवट पूछ लेते हैं तो हम वहां काफी हेल्प मिलेगी। इसलिए आपको क्या करना है, आयुगमेंट मैट्रिक्स। आयुगमेंट मैट्रिक्स कुछ ही नहीं बताता, बस इसको पूरे को इकट्ठा एक साथ लिख दो, उसी को बताएगी, ठीक है भाई, इसको पूरे को लिख दो, इसी को ही बताएगी। तो आयुगमेंट मैट्रिक्स हम किस प्रकार से लिखेंगे आप वो देख लो एक बार। तो एक साथ लिखना है ए को और बी को, या तो रेशियो का अनुपात चिन्ह लगा के लिख लो या इस प्रकार से लिख लो। क्या है हमारे पास है टू टू वन टू, ये हमारे पास क्या है भाई टू टू वन और टू, वन माइनस का टू, वन माइनस का टू, जीरो और माइनस का वन, थ्री माइनस का वन, थ्री माइनस का वन, माइनस का टू और माइनस का वन, वन जीरो जीरो माइनस का टू, वन जीरो जीरो और माइनस का टू। और मतलब आयुगमेंट मैट्रिक्स क्या होता है कि इकट्ठा लिखा जाता है, हालांकि ऐसे होता है M is equal to A ratio B, इसको एक साथ लिख दो। अब ये वाले और लिख दो सेवन टू थ्री जीरो, ये वाले और लिख दो सेवन टू थ्री और जीरो, ये वाले और लिख दो सेवन टू थ्री और जीरो। देखो अब अगर आप सिंपल लिख दिया ना तब तो आपको ये एक मैट्रिक्स लगेगी फोर बाई फाइव ऑर्डर की, फोर बाई फाइव ऑर्डर की, क्योंकि देखो देखने में एक मैट्रिक्स लग रही है, इसलिए आप इसमें थोड़ा अंतर कर देना, या तो देखो ऐसे लगा लेना, ये भी आर्गुमेंटेड है, या फिर आप पूरी एक लाइन सी खींच लेना ऐसे। यहां आने के बाद आप क्या करना, पूरा एक लाइन ड्रॉ कर लेना है, ये लो हल्का है बिल्कुल बारीक सा ऐसे, मतलब थोड़ा सा सेपरेट है, कहने का मतलब मैट्रिक्स इतनी है और ये उसके बराबर का रिजल्ट है। ये इधर वाला पूरा ए हिस्सा है, इधर वाला पूरा बी हिस्सा है। एक्स को हटा दिया ताकि हमारे पास कैलकुलेशन से इजी बन जाए, ताकि हमारे पास कैलकुलेशन से इजी बन जाए। तो इस मैट्रिक्स ए और बी को अगर आप इस शेप में लिख देते हो तो रहेगी, तो देखो मैट्रिक्स ही बस क्या जुड़ गया, आर्गुमेंटेड मैट्रिक्स। आर्गुमेंट मतलब उसके बराबर क्या रिजल्ट आ रहा है वो भी साथ ही बता देगा, ठीक है। अब हमें इसको क्या बनाना है, अपर बनाना है। अब पहले वाले मेथड पे आ जाओ। अब अब आपने जो गॉसियन का एलिमिनेशन मेथड किया था, अब हमें ऐसा का ऐसा ही इसके अंदर करना है। ठीक है भाई, अब हमें ऐसा का ऐसा ही इसके अंदर करना है। और अब की बार हम लैंग्वेज नहीं सिंबल लिख के काम चलाएंगे। अब की बार अपन लैंग्वेज नहीं केवल और केवल सिंबल लिख के काम चलाएंगे। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास आ गई है। इसको ऐसे लिख लेना भाई, यहाँ ऐसे लिख लेना कि ए ऑगमेंटेड बी के बराबर आ गई है, ए ऑगमेंटेड बी के बराबर आ गई है। ठीक है भाई, तो इस साइड में तो रह जाएगा ऑगमेंटेड ए ऑगमेंटेड बी के बराबर रह गई है। अब आपको पता है सबसे पहले क्या बनाना है, आपको अपर ट्रायंगुलर बनाना है, इसलिए मैंने जानबूझ के इसको फोर बाई फोर का लिया ताकि अच्छे से अपन समझा सकें। अब देखिए, आपको अगर सिंपल मैट्रिक्स होती, पहले वाला गॉसियन एलिमिनेशन होता, तब आप क्या करते, इस टू को छोड़ दो और बाकी सभी को क्या कर दो, जीरो कर दो। इस टू को छोड़ दो और बाकी सभी को, इसके नीचे क्या बनाना था, जीरो बनाना था। और लैंग्वेज में क्या लिखते, first suppose that, first suppose that. फिर हम क्या कर देते, वो करते कि लास्ट थ्री इक्वेशन से बाई फर्स्ट इक्वेशन से, मतलब first eliminate x one from last three equation से बाई फर्स्ट इक्वेशन से taking pivot to then systems reduce to. वो तो था केवल और केवल गॉस एलिमिनेशन से मेथड के लिए। अब आपको क्या करना है, पार्शियल पाइवट काम में लेना है। अब आपको क्या करना है भाई, पार्शियल पाइवट काम में लेना है। तो आप ये देखना, अब देखो मैं काटा पीटी करता रहूंगा, आपको कुछ लिखना नहीं है। पहले सबसे पहले आप फर्स्ट कॉलम के अंदर आइए, सबसे पहले आप फर्स्ट कॉलम के अंदर आइए। इसके अंदर सबसे बड़ा, सबसे ग्रेटर मैग्नीट्यूड किसका है, मतलब सबसे ज़्यादा वैल्यू कौन सी है, ये वन बता रहा है, ये टू बता रहा है और ये थ्री बता रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो वैल्यू है थ्री, आप पहले उसको लिखिए। सबसे ज़्यादा जो वैल्यू दे रखी है आप उसको लिखिए। तो इधर तो चलता रहेगा ऑगमेंटेड मैट्रिक्स ए बी, ये ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है ए एंड बी। सबसे बड़ा मैग्नीट्यूड कौन है, ये वाला रहा थ्री। देखो दो चीजें ध्यान में रखनी पड़ेंगी, <clears throat> ये रहा हमारे पास थ्री। अगर मान लो ये भी थ्री होता, सपोज करो ये भी थ्री होता, तो आपकी मर्जी, चाहे आप इसे लीजिए चाहे आप इसे लीजिए, फिर आपके पास चॉइस थी। अब आपके पास चॉइस नहीं है, अब आपके पास सिंगल सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा है, ये रहा, इसको फर्स्ट पोजीशन पे रख दो। ऐसा होता है पार्शियल पाइवट के अकॉर्डिंग। तो ये मेथड है सोल्व करने का। इसको आप फर्स्ट के ऊपर रख दो, तो सीधा सीधा तो रखेंगे नहीं, आप क्या लिखोगे कि आर वन रो है, ऐसे लिख दो रिप्लेसिंग रिप्लेस आर वन रो है वो चली गई आर थ्री में, और तुरंत आर थ्री की जगह क्या आ जाएगा, आर वन। ध्यान से देखना, ये ऊपर ले जाओ और इसकी जगह ये ले आओ, सेकंड डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। अगर ये थ्री सेकंड के होता, अगर मान लो ये थ्री हमारे पास यहां होता तो सेकंड इधर आ जाता और सेकंड की जगह ये आ जाता, मतलब जो रिप्लेस हो रहा है केवल उसको चेंज करो। तो ये आपको सबसे बड़ा मैग्नीट्यूड जिसका है, फिर से सुन लो, यहां जो फर्स्ट कॉलम के अंदर, फर्स्ट कॉलम के अंदर जो सबसे बड़ा मैग्नीट्यूड है उसको आप रिप्लेस कीजिए फर्स्ट पोजीशन पे। जिस पोजीशन पे फर्स्ट कर रहे हो उसी पोजीशन को आप उठा के यहां रख दो। ये थर्ड नंबर की थी तो आर वन चेंज हो गई आर थ्री में, आर थ्री चेंज हो गई आर वन के अंदर, ठीक है। और लिखिए इसके अंदर, तो ये कितनी आ जाएगी, थ्री माइनस वन माइनस का टू और माइनस का वन। और फिर देखो सेकंड अपनी पोजीशन पे ऐसी की ऐसी रहेगी, गलती मत कर देना भाई। सेकंड अपनी पोजीशन पे ऐसी की ऐसी रहेगी, वन माइनस का टू जीरो और माइनस का वन। तो आर वन की जगह थ्री आ गई, थ्री की जगह वन ले लो, टू टू वन टू। ये हमारे पास क्या आ जाएगी, टू टू वन टू। चौथी ऐसी की ऐसी आ जाएगी, वन जीरो जीरो और माइनस का टू। फिर थोड़ा सा सेपरेट कर देना कि आगे बी की वैल्यू है वो कितनी है, तो ऐसे मत रख देना सेवन टू थ्री जीरो, पहले आर थ्री लिखा है ना, इसका थ्री है, इसको भी पूरा ही लिख देना। और थर्ड नंबर पे सेवन और ये टू और ये जीरो, कहीं आगे चल के गड़बड़ कर दो आप भाई। जस्ट ये उधर आ गई और ये इधर आ गई, आर वन और आर थ्री आपस में चेंज हुए, इसको हमने इधर लिख दिया कि इंटरचेंज कर दो, रिप्लेस की बजाय इंटरचेंज करो, इंटरचेंज, ये थोड़ा सा अच्छा रहेगा, है ना। और इंटरचेंज नाम नहीं लिखो तो आप तो इतना दिखा देना भाई आर वन और आर थ्री को आपस में अदला बदली कर दी, ताकि हमारे पास जो सबसे बड़ी वैल्यू है फर्स्ट कॉलम के अंदर वो ऊपर आ जाए, वो हमारे पास ऊपर आ जाए, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है, अब आप पुराने मेथड पे आ जाओ, गॉस एलिमिनेशन से मेथड के ऊपर। पुराना मेथड क्या कहता है, इसके नीचे जीरो बनाना है। अब एक प्रकार से ये हमारे पास मास्टर की बन गई है, ठीक है भाई। अब ये हमारे पास एक प्रकार से क्या बन गई है, मास्टर की बन गई है। अपने को ये पाइवट बनाना है सबसे पहले ही पहले, ठीक है। तो इसको तो ऐसा कैसा लिखो, ये थ्री है, ये माइनस वन है, ये माइनस का टू है, ये माइनस का वन है, और लगे हाथ इसको भी लिख लो, ये थ्री है, ओके। अब ये तो हो गई हमारे पास मेन की, जो भी घटाएंगे गुणा करेंगे वो यहां से देखेंगे। अब आ जाओ सेकंड रो के ऊपर। सेकंड रो क्या कहती है, one minus two, one minus two, zero minus one और टू और two, one minus two, zero minus one और टू। फिर धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी, फिर आप सीधे ही काम में ले लोगे। इसके नीचे क्या बनाना है, जीरो बनाना है, तो इसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं क्या, तो तीन एकम तीन, तीन दूनी माइनस छः, ये जीरो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः।